हेलो फ्रेंड्स आज मैं बनाने वाली हूँ टोफू टिक का बनाना शिदू करते हैं एक मिक्सिंग बाउन लेकर उसमें एक लाज शिमला मिर्च एक हरी शिमला मिर्च और एक प्याज इन तीनों को मैंने स्केर पीसिस में काट लिया और एड़ किया 200 ग्राम टोफू इसके भ चिकपी फ्लोर वन टीवल स्पून रॉप सॉल्ट वन टीवस्पून सियन पेपर हाफ टीवल्फून हल्दी पावडर वन टीवस्पून दरद्रा नियां टेबल स्पून कस्तूरी मेथी और ह्लफ टेबल स्पून कोकोनेट ऑईल अब सभी को हम अच्छे से Kirby Lex कर के टोफू के पीसिस अब इसे हम दस मिनिट के लिए चोड़ देंगे पिर स्कुवर लेकर पहले लां मिर्ज फिर प्याज फिर हरी सिम ला मिर्ज फिर टौफू इसी सीरियल में सभी पीसिस को लगा देंगे और फिर प्रीहिंटीड एर फ्रायर में या में 10 10 मिनिट के लिए 180 डिग्री पर इसे हम रोस्ट कर लेंगे वो गया हमारा टोफु टिक का तैया किसी भी चट्मी के साथ खाईए टेस लीजिए और हेल्दी रहिए हम टोफु टिक के हेल्दी आइटम्स डिसकस करेंगे चिक्पी फ्लोर काबली चने का आटा काबली चने के आटे में ग्लूटन बिल्कुल नहीं होता तो इसकारण ये उन लोगों के लिए बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है जिने ग्लूटन से अलर्जी है वेगयों के आटे की ज मिनरल्स, मेगनीज, मेगनीशियूम, फासफोरस, आईरन और सेलेनियम होते हैं ये सभी हमारे ब्रेन के सही से काम करने बोंस को हेल्दी रखने और डाजेशन बढ़िया रखने के लिए जरूरी होते हैं कहते हैं जितने मिनरल्स और विटामिन हमें एक दिन में चाहिए उस विगन डाइट लेते हैं टोफू में फाइबर्स बहुत ज्यादा होते हैं ये डाजेशन बढ़िया रखने में भी फाइदे मंद है साथी साथ कोलन हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है टोफू सोयब इनका बना होता है तो प्रोटीन का बहुत ही रिस सोर्स है लेकिन स साथ इसको डाजेस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है तो हफते में एक बार या मैक्सिमम दो बार ले सकते हैं बोन्स और मसल्स दोनों को स्ट्रॉंग करने के लिए ये प्रोटीन बहुत है इसमें कैलोरी कम होती है तो खाने में बढ़ने की कोई टेंशन नहीं होती व सेल्स की ग्रोथ को रोकते हैं यह एज रिलेटीड मेंटल प्रॉबलम से भी बचा कर रखता है लाज शिमला मिर्च लाज शिमला मिर्च हरी और पीली दोनों से ज्यादा है इसमें बहुत ज्यादा कॉंटिटी में विटामिन सी होता है जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को पाइदयमन्द है यह आंकों के रेटिना को हैंक नदीि रखती है लाज शिमला मिर्च सकी शील्स को हैंक हरे हिल्दी रखिन तेशक्ल को फाइदय मन्द है यह से इस्कीं को स्मूठ और ग्लोइंगा दिया है यह वाइट में श्की ग्रोथ को बढ़ाताती है तो जख़म भ सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक यू फिर मिलेंगे हेल्दी रेसिपी के साथ